भारत के पूर्व प्रधान मंत्री और भारत रत्न स्वर्गी अटल बिहारी वाजपाई का च्यानवी जैंती को बिजिपी द्वारा पूरे मध्य प्रदेश में शुशाषिन दिवस के रूप में मनाए गया इसी के तहट इन दौर में भी कई स्थानों पर अटल बिहारी वाजपाई की जैंती पर कारिक्रम का आयोजन गिये गये मध्यु प्रतीश में हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी पूर्व प्रधान मंत्री और भारत रतन स्वर्गिय अटल बिहारी वाजपाई की जैंती को सुशाशन दिवस की रूप में मनाये गया इन दोर के भी कई वाडों में जैंती के उपलक्ष में अटल बिहारी वाजपाई को याद किया गया जैंती के उपलक्ष पर प्रधान मंत्री मोडी द्वारा पूरे भारत के किसानों के लिए किसान सम्मान निरी के तौर पर करीब 18,000 करोड रुपे की राशी लगभग 9 करोड किसानों के खातों में भीजी गई है जिसमें मध्यप्रदेश के करीब 78,000,000 किसानों को इसका फायदा पहुचेगा इंद और के बीजेपी शेहर अध्यक्ष गौरव रंडीपी द्वारा बताया गया कि किसानों के हित में लगातार बीजेपी सरकार काम कर रही है विपक्ष किसानों को भ्रमित कर अपनी राजनीती कर रहा है लेकिन बीजेपी किसानों के साथ सदेव खड़ी है और उनके लिए काम कर रही है आज सदे अटल जी के जनम दिन को हम लोग सब सुशासन दिवस के रूप में मनाते हैं और आज देश के मध्यप्रदेश के किसानों के लिए बड़ा गौरव और गर्व का विशय है कि पी-एम किसान सम्मान निदी के तद 18,000 करोड रुपे से अधिक लगबग लगबग 9 करोड किसानों के खाते में सीधे आज मानी प्रदान मंतरी हमारे देश के यसरस्वी प्रदान मंतरी नरेंद मोधी जी ने ट्रांसफर किये हैं हमारे मध्य प्रदेश में भी लगबग लगबग 78,000,000,000 लोगों को इसका फाइदा मिलेगा और मुझे लगता है ये केंद्री की भारती अंता पाटी की सरकार किसानों के प्रती कितनी सजग है उनकी कितनी चिंता करती है उनकी लिए उनकी क्या योजना है ये इसका एक जीता जाकता प्रमान है और ऐसे लोगों को एक जवाब है जो किसानों की कुछ एक छोटी टोली को ब्रमित करके देश का वाता और विगाणने की कोशिश करें फिल्हाल खबरों में इतना ही आप बने रहिए मदुभाश जी नियूस के साथ